सोलह और गर्भवती होने की कोशिश नहीं कर रहा है अपनी तीन महीने की बेटी हेजाल एनकानेसियोन सोलह को स्तन पान करते हुए टोंडो के संकीर्ण गलियों से निकलता है जो मनीला के सबसे गरीब और सबसे अधिक गर्मी वाले इलाकों में से एक है भयानक गर्व की नई मा कहती है कि वह एक और बच्चा होने से पहले पांच साल इंतजार करना चाहता है फिलिपीन्स में ऐसा करना आसान है एक गहरा धर्म देश है जहां गर्भपात अवैद है और आदुनेक परिवार नियोजन विधियों के बारे में ज्यान की कमी का मतलब है कि जन्म नियंतरन व्यापक रूप से प्रयोग नहीं किया जाता है एतिहासिक रूप से सैयुक त्राष्ट जन संख्या कोश के मताबिक एशिया में कहीं और गिरावट करते हुए किशोर गर्भावस्था की दर फिलिपीन्स में सेर रही है लेकिन नए जारी आधिकारे गांकडे इस प्रवरती में कुछ पदलाव को इंगित करते हैं फिलिपीन्स के राष्ट्रिय जन संख्य किया और स्वास्थे सर्वेक्षन के अनुसार 2017 में फिलिपीनों महिलाओं की आयू 9-9 प्रतिशत की उम्र 15-19 थी जो की 2013 में 10 प्रतिशत से कम हो गई थी विश्व स्वास्थे संगठन के मुताबिक ये संख्याएं अभी भी उच्च हैं 2015 में वैश्विक किशोर गर्भावस्था दर 4.7 प्रतिशत थी इंकरनासियों नए कानूनों और इंजियो द्वारा प्रयासों का एक लभार्थी है जो फिलिपीन्स में गर्भ निरोधक अधिक व्यापक रूप से उपलब्द कराते हैं वह अपने बाएं हाथ की जगह पर इंगित करती है जहां एक इंजिय लिकेहान ने अपनी त्वचा के तहत एक गर्भ निरोधक प्रत्यारोप तणन निशुल्ट डाला है यह इंकरनासियों और उसके पती को तीन साल तक देरी करने में मदद कर सकता है जो एक दिन में पांच डॉलर से भी कम समय कमते हैं जो एक डिलिवरी आदमी के रूप में काम करता है एक दूसरे बच्चे को गर्भ धारण करने के लिए जब दमपती को लगता है कि वह इसे खरीद सकते हैं वह कहते हैं यह मेरा फैसला था इसलिए हम उसे नियंतरित कर सके मुझे सिर्फ दो बच्चे चाहिए अपनी बेटी के साथ गर्भ भवती होने से पहले एनकनेसियूम ने कहा कि उसने सोचा कि जन्म नियंतरन केवल उन महिलाओं द्वरा इस्तमाल किया जा सकता है जिनकी पहले से ही बच्चे हैं 2017 के राश्ट्रियर सर्वेक्षन के मुताबिक फिलिपीन्स में 28 प्रतिशत्यूवा विवाहित महिलाओं ने कहा कि उन्हें जन्म नियंतरन नहीं मिल रहा है जिनकी जरूरत है अविवाहितियों क्रियाशील महिलाओं के लिए लगभग आधे लोग कहते हैं कि उन्हें गर्भ निरोधक का उपयोग नहीं है टोंडो जैसे पडोस में 10 सेकेंड अधिक बच्चों की महिलाओं को ढूनना सामान्य नहीं है सुलब गर्भ निरोधक की अनुपस्तिती में यहां कई स्त्रीयों को गर्भ पात के साधन के रूप में गर्भ पात का सहारा लेना पड़ा है संयूक त्राश्ट्र के मुताबिक अवैद गर्भ पात को डेर और शर्म की जलवाईयू में किया जाता है जिसके परिणाम स्वरूप सक्त कानूनी और धार्मिक प्रतिबंध शामिल है फिलिपीन्स गंभीर रूप से धार्मिक है जबकि रोवन कैथलिक का 80 प्रतिशत आबादी का हिस्सा है लेकिन 2012 में कैथलिक चर्च और गर्भपत विरोधी समूहों के साथ 14 साल की लड़ाई के बाद फिलिपीन्स ने एक प्रजनन्स वास्थि कानून पारत किया जिसने देश के जन्म दर को कम करने के लक्षर के साथ जन्म नियंतरन और अधिक प्रजनन्स वास्थि शिक्षा के लिए सार्वा भॉमिक पहुंचा निवार्य कर दिया कानूनी चुनोतियों ने कानून के पूर्ण कार्यान वैयन को 2017 तक देर तक धीमा कर दिया जब देश के घादिय एवं और शिदी प्रशासन ने अस्था कुछ नियाया लएके आदेश को उठा कर इक्यावन प्रकार के गर्भ निरोधकों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया कि वे गर्भपात को प्रेरित नहीं करते फिलिपीन्स के राश्चपती रोड्रेगो ड्यूटेटे ने भी गरीबों के लिए ज्यादा जन्म नियंत्रन उपलब्द कराया है और पिछले साल एक कार्यकारी आदेश पर हस्ताक्षर किये हैं जो अतिरिक धन और सहायता मांग रहे हैं एक महीने बाद एक सार्वजिनिक पते पर उन्होंने सुझाव दिया कि महिलाओं को कॉंडम के बजाए गूलिया और इंजेक्शन का उप्योग करना चाहिए क्यूंकि वे आनंद दायक नहीं हैं हाला कि उनके प्रेस सचिव ने अपनी ठेपनी का बचाव किया डुटेटे के आलोचकों का कहना है कि उनके मजाक महिलाओं के खिलाफ हिंसा और भीदभा को बढ़ावाद देता है लेकिन दुपेटे के हाल के प्रयासों की वजह से एनकरनासियों के लिए नी शुल्क दिये जाने वाले गर्भ निरोधक प्रत्यारोपन महिलाओं के लिए अधिक सुलब होंगे अपने कार्यकारी आदेश के क्रियान वैन को देश की गरीबी को कम करने के लक्षे को दो हजार बायस तक तेरह प्रतिशत तक पहुंचने में मदद करने के लिए महत्वपोन माना जाता है स्वास्थे सेवा कार्य करता मैगडाले ना बाकाले को जो टोंडों की सडकों पर प्रजनन स्वास्थे के बारे में जन नियंतरन और सूचनाय वितरित करता है का कहना है कि नई कानून अब भी स्वास्थे देखपाल श्रमिकों को सबसे ज्यादा जरूरत वाली महिलाओं में से कुछ तक पहुँचने की अनुमती नहीं देता है किशोर कानून के अनुसार उन किशोरों के लिए माता-पिता की सहमती आवश्यक है जो जन्म नियंतरन का उप्योग करना चाहते हैं वह कहती हैं समुदाय में अधिकांच लड़कियां जहां बागलेंडों का काम 15 या 16 साल की उम्रों में गर्भवती हो जाता है फिलिपीन्स में यौन सहमती की उम्र सिर्फ बारह है लेकिन पुराने महिलाएं कहती हैं कि फिलिपीन्स की स्थिती पहले की तुलना में बहतर है आधिकारक आंखडों के मुताबिक 2013 में तीन बच्चों की संख्या 2017 में दो तशमलव साथ बच्चों पर खड़ी महिलाओं कि ओसत प्रजनंदर के साथ जन्दर में गिरावट शुरू हो रही है 2017 के आंखडों में यह भी पता चलता है कि किशोरों की गर्ब धारन की संख्या में गिरावट आ रही है जबकि 2013 में परिवारों की संख्या में 3.7 प्रतिशत की तुलना में 2013 में 5 प्रतिशत की तुलना में परिवारों को शुरू किया गया है सोलह और गर्भवती होने की कोशिश नहीं कर रहा है अपनी तीन महीने की बेटी हेजाल एनकानेसियोन सोलह को स्तन पान करते हुए टोंडो के संकीरन गलियों से निकलता है जो मनीला के सबसे गरीब और सबसे अधिक गर्मी वाले इलाकों में से एक है भयानक गर्व की नई मा कहती है कि वह एक और बच्चा होने से पहले पांच साल इंतजार करना चाहता है फिलिपीन्स में ऐसा करना आसान है एक गहरा धर्म देश है जहां गर्भपात अवैद है और आदुनिक परिवार नियोजन विधियों के बारे में ज्यान की कमी का मतलब है कि जन्म नियंतरन व्यापक रूप से प्रयोग नहीं किया जाता है एतेहासिक रूप से सैयूक त्राष्ट जन्संख्या कोश के मताबिक एशिया में कहीं और गिरावट करते हुए किशोर गर्भावस्था की दर फिलिपीन्स में सिर रही है लेकिन नए जारी आदेकारे गांकडे इस प्रवरती में कुछ बदलाव को इंगित करते हैं फिलिपीन्स के राश्य जन्संख्य किया और स्वास्थि सर्वेक्षिन के अनुसार 2017 में फिलिपीनों महिलाओं की आयू 99 प्रतिशत की उम्र 15 रेन 19 थी जो की 2013 में 10 प्रतिशत से कम हो गई थी विश्व स्वास्थि संगठन के मुताबिक ये संख्याएं अभी भी उच्च हैं 2015 में वैश्विक किशोर गर्भावस्था दर 4.7 प्रतिशत थी इनकरनासियों नए कानुनों और इनजियों द्वारा प्रयासों का एक लभार्थी है जो फिलिपीन्स में गर्भ निरोधक अधिक व्यापक रूप से उपलब्द कराते हैं वह अपने बाएं हाथ की जगह पर इंगित करती है जहां एक इनजियों लिकेहान ने अपनी तवचा के तहत एक गर्भ निरोधक प्रत्या रोप परन निशुल्ट डाला है यह इनकरनासियों और उसके पती को तीन साल तक देरी करने में मदद कर सकता है जो एक दिन में पांच डॉलर से भी कम समय कमते हैं जो एक डिलिवरी आदमी के रूप में काम करता है एक दूसरे बच्चे को गर्भ धारण करने के लिए जब दमपती को लगता है कि वह इसे खरीद सकते हैं वह कहते हैं यह मेरा फैसला था इसलिए हम उसे नियंतरित कर सके मुझे सिर्फ दो बच्चे चाहिए अपनी बेटी के साथ गर्भ भवती होने से पहले एनकनेसियून ने कहा कि उसने सोचा कि जन्म नियंतरन केवल उन महिलाओं द्वरा इस्तमाल किया जा सकता है जिनकी पहले से ही बच्चे हैं 2017 के राश्ट्रिय सर्वेक्षन के मुताबिक फिलिपीन्स में 28 प्रतिशत्यूवा विवाहित महिलाओं ने कहा कि उन्हें जन्म नियंतरन नहीं मिल रहा है जिनकी जरूरत है अविवाहितियों क्रियाशील महिलाओं के लिए लगभग आधे लोग कहते हैं कि उन्हें गर्भ निरोधक का उप्योग नहीं है टोंडो जैसे पडोस में 10 सेकेंड अधिक बच्चों की महिलाओं को ढूनना सामान्य नहीं है सुलब गर्भ निरोधक की अनुपस्तिती में यहां कई स्त्रियों को गर्भपात के साधन के रूप में गर्भपात का सहारा लेना पड़ा है संयूक त्राश्ट्र के मुताबिक अवैद गर्भपात को डैर और शर्म की जलवाईयू में किया जाता है जिसके परिणाम स्वरूप सक्त कानूनी और धार्मिक प्रतिबंध शामिल है फिलिपीन्स गंभीर रूप से धार्मिक है जबकि रोवन कैथलिक का 80 प्रतिशत आबादी का हिस्सा है लेकिन 2012 में कैथलिक चर्च और गर्भपत विरोधी समूहों के साथ 14 साल की लड़ाई के बाद फिलिपीन्स ने एक प्रजनन्स वास्थि कानून पारत किया जिसने देश के जन्म दर को कम करने के लक्षर के साथ जन्म नियंदर्ण और अधिक प्रजनन्स वास्थि शिक्षा के लिए सार्वा भॉमिक पहुंचा निवार्य कर दिया कानूनी चुनोतियों ने कानून के पूर्ण कार्यान वैयन को 2017 तक देर तक धीमा कर दिया जब देश के खादिय एवं और शिदी प्रशासर ने अस्था कुछ नयाया लएके आदेश को उठा कर 51 प्रकार के गर्भ निरोधकों पर प्रतिबंद लगाने का फैसला किया कि वे गर्भपात को प्रेरित नहीं करते फिलिपीन्स के राश्वपती रोड्रेगो ड्यूटेटे ने भी गरीबों के लिए ज्यादा जन्म नियंत्रन उपलब्द कराया है और पिछले साल एक कार्यकारी आदेश पर हस्ताक्षर किये हैं जो अतिरिक धन और सहायता मांग रहे हैं एक महीने बाद एक सार्वजिनिक पते पर उन्होंने सुझाव दिया कि महिलाओं को कॉंडम के बजाए गोलिया और इंजेक्शन का उप्योग करना चाहिए क्यूंकि वे आनंद दायक नहीं हैं हाला कि उनके प्रेस सचिव ने अपनी टेपणी का बचाव किया डुटेटे के आलोचकों का कहना है कि उनके मजाक महिलाओं के खिलाफ हिंसा और भीदभा को बढ़ावाद देता हैं लेकिन दुपेटे के हाल के प्रयासों की वजह से इनकरनासियों के लिए नी शुल्क दिये जाने वाले गर्भ निरोधक प्रत्यारोपन महिलाओं के लिए अधिक सुलब होंगे अपने कार्यकारी आदेश के क्रियान वैयन को देश की गरीबी को कम करने के लक्षे को दो हजार बायस तक तेरह प्रतिशत तक पहुँचने में मदद करने के लिए महत्वपून माना जाता है स्वास्थ सेवा कारे करता मैक दाले ना बाकाले को जो टोंडों की सड़कों पर प्रजनन स्वास्थ के बारे में जन नियंतरन और सूचनाए वित्रित करता है का कहना है कि नई कानून अभी स्वास्थे देखपाल श्रमिकों को सबसे ज्यादा जरूरत वाली महिलाओं में से कुछ तक पहुँचने की अनुमती नहीं देता है किशोर कानून के अनुसार उन किशोरों के लिए माता-पिता की सहमती आवश्यक है जो जन्म नियंतरन का उप्योग करना चाहते हैं वह कहती हैं समुदाएं में अधिकांश लड़कियां जहां बाकलेंडों का काम 15 या 16 साल की उम्र में गर्भवती हो जाता है फिलिपीन्स में यौन सहमती की उम्र सिर्फ बारह है लेकिन पुराने महिलाएं कहती हैं कि फिलिपीन्स की स्थिती पहले की तुलना में बहतर है आधिकारक आंख्डों के मुताबिक 2013 में तीन बच्चों की संख्या 2017 में दो तशमलव साथ बच्चों पर खड़ी महिलाओं कि ओसत प्रजनिंदर के साथ जन्दर में गिरावट शुरू हो रही है 2017 के आंकडों में यह भी पता चलता है कि किशोरों की गर्ब धारन की संख्या में गिरावट आ रही है जबकि 2013 में परिवारों की संख्या में तीन दशमलव साथ प्रतिशत की तुलना में 2013 में पांच प्रतिशत की तुलना में परिवारों को शुरू किया गया है वह जिर्फ मेरे पेट पर कड़ी महनत कर रही थी जब भी बच्चा चले वह उसे मुश्किल से धका दे जिससे की अख चल हो सके यह काफी दर्दनाक था लेकिन मुझे इसे सहन करना पड़ा महिला ने कहा कि वह उम्मीद करते हैं कि गर्भ निरोधक के लिए अधिक से अधिक पहुँच से उसकी नौबेटियूम को वह दर्दनाक विकर्प मिलेगी जो उसने कहा था कि उसे करना चाहिए मैं परिवार नियोजिन के पक्ष में हूँ मेरे दोस्त चचरे भाई ये सब ही मेरी सारी बहु भी गर्भ निरोधकों का इस्तमाल करते हैं क्यूंकि वे फिर से गर्भवती नहीं बनना चाहते हैं